नमस्कर दोस्तों स्वागत यापका फार्मारोक्स के यूटूब एज्जू के इसने चनल में तो आज हम ऐसी टैबलेट के बारे में सीखने वाले हैं कि जो बलगम को काफी आसानी से निकालती है तो यहाँ पे जो हम वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से जो चाती में काफ जमा हो जाता है तो वो काफ को बहुत ही आसानी से निकालने वाली दवा के बारे में हम आज के उडियो लेक्चर में सीखेंगे साथ ही जनेंगे कि यह जो टैबलेट है वो कुछ ऐसे हल प्रॉब्लम से स्वाल करती है जैसे कि सास लेने में दिक्कत होती है मलब कि क्या होता कि काफी जदा बल्गम जमा हो जाता है चाती में तो उसके करन जो पेसंट होता है उसको ब्रेथिंग करने में डिफिकल्टी होती है सास लेने में काफी जदा वो प्रॉब्लम महिसूस करते है फिर बलगम जो है वो काफी ज़दा अधिक मातरा में सरीर में बनता है जिसके करन क्या होता है कि जो फेपडो का जो बाग होता है वहाँ पे ये बलगम जो है वो काफी ज़दा मातरा में जमा हो जाता है और जो person है उसको बात करते वक्त या फिर जब सोया हुआ है उस वक्त काफी ज़दा जो खासी आती है और यह जो खासी है वो लंबे समय तक चलती रहती है तो यह जो सबी problems को solve करने वाली बहुत अच्छे tablet के बारे में सिखते हैं कि जिसका नाम है AB File in SR Tablet तो शुरू करते हैं आज का lecture और जानते हैं यह tablet के बारे में detail में और यह जो सभी chapter से उसकी detail study करेंगे हम आज की video lecture के अंदर है तो शुरू आत करते हैं सबसे पहले basics से तो यह जो tablet है वो ऐसा class का medication है कि जिसको bronchodilators कहते हैं bronchodilators यानिकि ऐसे दवया कि जो हमारे bronchial tubes होती है जो हमारे फेपडों के अंदर जो नलिया होती है उसको काफी जदा जो है वो ब्रॉड कर देती है और ब्रॉड करने के कारण जो हवा जो है जो air है वो अच्छे से हमारे जो फेपडों में पास होती है जिससे पेशन्ट जो है काफी ज़दा रहात की सास लेता है फिर ब्रांड नेम देखे तो AB-Phylin जो है उसका ब्रांड नेम है कि जिसके अंदर 200 mg जितना ड्रग प्रेजन्ट है और यह सस्टेन रिलिस टैबलेट है यानि कि दीरे दीरे अपनी दावाई जो है वो रिलिस करती है और जो salt content के हम बात करें तो Acibro Flylin जो है वो उसके इंदर प्रेजन्ट है 200 mg जितना manufacture के हम बात करें तो sun pharmaceuticals जो है उसके manufacture है और sun pharma के बारे में आपको बताओ कि यह एक इंडिया की multinational pharmaceutical company है जिसकी head office इंडिया में मुंबई में है तो यह पर आप समझो तो यह जो tablet के जो use है तो जो respiratory problems होते है मलब कि जो हमारा स्वसंत अंत्र है उससे जुड़े जो problems होते है जैसे कि अस्थमा है COPD का जो problem है और उसमें यह होता है कि कई बार bulgum काफी ज़्यादा बनता है छाती में कब जमा हो जाता है जो bronchial tubes होती है वो काफी ज़्यादा जो है वो सिकूर जाती है तो उसको broad करने के लिए यह medication जो है वो help करती है और bronchitis के problem को भी solve करने में EB-filing NASA tablet को प्रिस्क्रेब किया जाता है तो जो सांस रेने में दिक्कत होती है सांस की तकलिफ होती है फिर bulgum काफी ज़्यादा amount में बन जाता है सरेर में और वो आसान इसे नहीं निकलता तो ऐसे समय में EB-filing NASA tablet को यूज़ करने से यह जो सभी problems है वो ठीक होते है और patient को जो है वो काफी ज़्यादा जो है वो problems में राहत मिलती है तो यहाँ पर में वीडियो के बीच में आपको ad break लेके बताना चाऊंगा कि जैसे हम आज की वीडियो में यह tablet के बारे में सीख रहे है बलगम के बारे में सीख रहे है फिर COPD जो है अस्तमा है तो यह सभी बीमारियों के बारे में आपको detail में सीखना है उनके उपचार के बारे में सीखना है कि कौन सी दवा यह use होती है तो जो हमारी book है उसको आप जरूर से purchase कर सकते है जो decision treatment book जो है वा ब्रैडी है तो यह book को purchase करने के लिए आप दिये गए number पर हमें WhatsApp कर सकते हैं तो अब आदा है topic पर और समझते हैं उसके level के बारे में तो EB-falin SR जो tablet है वो हम देखे तो sustain release type की tablet है और sustain release tablet में यह होता है कि उनके अंदर जो drug होती है वो काफी दीरे दीरे release होती है और लंबे समय तक अब वो अपनी effect देता है और 200 mg जितना यह एक tablet के अंदर ऐसे ब्रोफ प्राइलें जो वो present है यहाँ पर red line है मतलब की वो indicate करती है कि यह जो medication का self medication नहीं करना है prescription के साथ ही जो है उसको use करना है tablet के type की हम बात करें तो यह sustain release type की tablet है और uncoated है उसके उपर किसी भी तरह का coating नहीं किया है पर यहाँ पर एक direction यह है कि जब कोई person sustain release tablet use करता है तो उसको ना ही चबाना है ना ही crust करना है उसको जो है बीना तोड़े निगल जानी होती है तो यह खास एक direction आपको ध्यान रखनी है जब कोई person SR tablet को use करता है तो उसका reason यह होता है कि जब आप यह tablet को तोड़ देते है तो क्या होता है कि वो काफी speed से काफी fast अपना drug जो है वो आपके सरीर में release कर देती है जिससे कई बार side effects भी हो सकती है और जिस तरह से आपको उसकी effect चाहिए वो नहीं मिलेगी उसके करन आपको क्या हो कि उसको नहीं तोड़ना है नहीं उसको चबाना है पूरे की पूरे tablet को जो है वो बीना तोड़े निगल जानी है अब बात करें तो उसके packing की तो blister pack में available है और एक pack के अंदर और दस जितने tablets available होती है working की बात करें तो जिससे मैंने आपको समझाए कि यह bronchodilator class की medication है मतलब कि जो bronchial tubes होती है उनको dilate करके यह अपना काम करती है bronchial tubes को dilate कर देना मतलब कि उनको relax कर देना और relax करने से क्या होता है कि जो air है वो अच्छे से आपके lungs तक आपके फेपडों तक पहुशती है जिससे patient को जो हो easy रहता है breathing करने का तो actually क्या होता है कि इस तरह से हमारा normal bronchial tube होता है परस्थामा, COPD या फिर gyosthematic attack होते है या फिर बलगम जमा हो गया है तो SME यह जो है वो सिकुड के इस तरह से छोटा हो जाता है तो जब bronchodilator दवाई दी जाती है तो वापस उसके muscles relax होके उसका dilation हो जाता है जो सिकुड गई थी bronchial tube ब्राड हो जाती है जिससे हवा जो है अच्छे से पास होती है lungs में और patient जो है वो काफी जदा अच्छा मैसूस करता है ये tablet को लेने के बाद सो जब कोई person को ऐसा problem है कि उनको bronchial tube narrow होने से asthmatic आता है या फिर breathing इससे होता है तो ये medication लेने से ये problem solve होता है इसको लेने के बाद person easily breathing कर पाते हैं अब बात करते हैं ये tablet के dose की तो जो adult person है उनके लिए जो dose हम देखें तो 100 mg twice Delhi मनलब की जो 100 mg दिन में देवबार ले सकता है पर ये जो tablet है वो sustain release tablet है तो सिर्फ एक tablet पर डेके हिसाब से लेने मनलब की 200 mg drug अल्रेड़ी है एक tablet के अंदर प्रेसेंड है और ये sustain release है मनलब की उसके अंदर रहा जो drug है वो देड़े देड़े release होगा मनलब की patient को दिन में दो बार tablet लेनी की जुरूरत नहीं है सिर्फ एक ही बार ये tablet जो है वो लेनी है price के हम बात करें तो ये tablet के price रहेगी 252 रूपीस के राउंड है और एक tablet के price पड़ती है राउंड 25 रूपे जितनी तो यहाँ पर मैं आपको फिर से reminder देना चाहूंगा हमारी book के बारे में तो अगर आपको हमारी book purchase करनी है तो दिये गए नंबर पर आप हमें whatsapp कर सकते है या फिर description box में से हमारी mobile application भी download कर सकते है या फिर एकदम easily book को purchase करने के लिए आप यहाँ दिये गए नंबर पर whatsapp पर message कर दीचिए अब समझते हैं ये tablet के कुछ side effects की तो अगर कोई person ये इसको ले रहा है तो ये सब कुछ side effects हो सकती है जैसे की उल्टी होना, जी गबराना सीने में जलन जैसा होना स्कीन के उपर रैसिस बन सकते है कुछ लोगों को दस्त हो सकते है और ज़्यादा देर तक नीन दाना उबासी लेना ऐसे कुछ side effects हो सकते है अब वर्निंग्स के हम बात करे तो किसी को एसे ब्रोफाइलिन की allergy है तो एसे लोग ये tablet को यूज़ ना करे किसी का blood pressure maintain नहीं है irregular heartbeats रहते है या फिर unstable blood pressure है किसी का उसके अलाबा हम देखे तो जो heart attack का जो किसी को problem हो रहा है, kidney disease है liver related जो problem से gastric या फिर duodenal ulcer के जो patient है वो उसको use ना करे pregnancy category के हम बात करें तो C है और C category की जो दवाया होती है वो pregnancy के दौरान unsafe माने जाती है तो pregnancy में आप उसको use ना करे फिर यहापे जो listed जो दवाया है उसके साथ ये drug drug interactions करती है मलब कि अगर आप ये दवाया यूज़ कर रहे हैं तो combination में ये medication को use आप ना करें तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहापे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें भी मैंने आपको बहुत अच्छी information दी है So good luck and all the best